नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Swarmayi Times में। दिन भर की बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूं दर्शिता रोहरा। सबसे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। प्लास्टिक मुक्त करने के लिए 12 वार्ड में खुलेगा बर्तन बैंक। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल डॉक्टर खूबचंद बघेल जयंती समारोह में हुए शामिल। तेंदुए की खाल के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। नगर निगम भिलाई ने बड़ा निर्णय लिया। भिलाई को प्लास्टिक मुक्त करने हर वार्ड में बर्तन बैंक खुलेगा। इसकी शुरुआत पहले 12 वार्ड से हो जाएगी। सोमवार को 12 वार्ड की महिलाओं को बर्तन भी सौंप दिया गया, जिससे वार्ड के किसी भी आयोजन में महिलाएं अब बर्तन किराए पर दे सकेंगी। इससे उनकी आय भी होगी और लोग प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। शहर में पांच बर्तन बैंक पहले ही खोले जा चुके हैं। बर्तन बैंक के शुभारंभ के पूर्व महापौर नीरज पाल ने महिला स्व सहायता समूह को चेक दिया। मान्या स्व सहायता समूह शास्त्री नगर की महिलाओं को एक लाख पच्चीस हजार, सिया महिला समूह नेहरू नगर को एक लाख, आस्था महिला समूह कैंप एक को एक लाख, यशोदा महिला समूह अंबेडकर नगर को एक लाख नब्बे हजार, सना महिला समूह को दो लाख दस हजार, जय मां स्व सहायता समूह कॉन्ट्रैक्टर कॉलोनी को तीन लाख अस्सी हजार, अनीस रजा महिला समूह को एक लाख पचास हजार का चेक बैंक लिंकेज लोन के तहत दिया गया। इस दौरान अपर आयुक्त अशोक द्विवेदी, एमआईसी सदस्य संदीप निरंकारी, मीरा बंजारे, नेहा साहू, मालती ठाकुर एवं रीता सिंह गैरा विशेष तौर पर उपस्थित रही। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल राजधानी रायपुर में आयोजित डॉक्टर खूबचंद बघेल जयंती समारोह में शामिल हुए। साथ ही डॉक्टर खूबचंद बघेल की प्रतिमा पर माल्य अर्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। साथ ही मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि डॉक्टर खूबचंद बघेल एक गंभीर चिंतक, विचारक, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, समाज सेवक, समाज सुधारक, लेखक के साथ ही एक कलाकार भी थे। वे जीवन भर रचनात्मक और किसान मजदूर हितैषी गतिविधियों से जुड़कर छत्तीसगढ़ की सेवा करते रहे। जयंती समारोह का आयोजन फूल चौक स्थित व्यावसायिक परिसर में किया गया, जिसमें संसदीय सचिव विकास उपाध्याय, महापौर रायपुर अजाज ढेबर, छत्तीसगढ़ मनवा कुर्मी क्षत्रिय समाज के केंद्रीय अध्यक्ष चोवाराम वर्मा सहित समाज के अनेक पदाधिकारी उपस्थित रहे। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद में पुलिस ने तेंदुए की खाल के साथ तस्कर के दो सहयोगियों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए दोनों आरोपी शिकारियों के लिए कमीशन एजेंट के रूप में काम करते थे। खाल बेचने के बदले दोनों को पचास पचास हजार रुपए दिए जाते थे। बरामद खाल की कीमत करीब पाँच लाख रुपए बताई जा रही है। अब पुलिस दोनों आरोपियों से पूछताछ के आधार पर तेंदुए की शिकारी की तलाश में है। मामला छुरा थाने क्षेत्र का है। पुलिस ने बताया कि सूचना मिली थी ग्राम राजपुर के दो युवक बाइक पर तेंदुए की खाल बेचने खरखरा की ओर निकले हैं। इस पर टीम को अलर्ट किया गया और खरखरा बांध तिराहे के पास सड़क की घेराबंदी की गई। तभी दोनों युवक दिखाई दिए। खरखरा के पास पुलिस देखकर दोनों ने भागने का प्रयास किया। इस पर पुलिस ने दोनों को दौड़कर दबोच लिया। तलाशी के दौरान बाइक की डिक्की से पुलिस को बोरी के अंदर तेंदुए की खाल बरामद हुई। देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।